इस दस रुपये के पत्थर से आपकी बहुत सारी समस्याएँ दूर हो सकती है, जैसे कि स्किन की प्रॉब्लम, दांत दर्द, मसूड़ों का दर्द, त्वचा की झुर्रियाँ। इसी के साथ और भी कई ऐसी समस्याएँ हैं जिन पर यह पत्थर रामबाण उपाय सिद्ध हो सकता है। अगर आप इसके जादुई प्रयोगों के बारे में जानेंगे तो इसे अपनी जीवन शैली का एक हिस्सा ज़रूर बनाएंगे। ज़रा रुकिए, आपको इसे यूज़ करते समय कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखना है, जैसे कि इसे आपको कितनी मात्रा में यूज़ करना है, कब यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है। इसी के साथ इसे कौन यूज़ कर सकता है और कौन नहीं यूज़ कर सकता है। तो चलिए ये सारी जानकारी डिटेल में जानते हैं। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। आप ये जो पत्थर देख रहे हैं इसे हिंदी में फिटकरी के नाम से जाना जाता है, मराठी में इसे तुरटी कहते हैं, अंग्रेजी में इसे alum के नाम से जाना जाता है, संस्कृत में इसे स्फटिका के नाम से जानते हैं। इसका scientific name potassium alum sulphate है। आप इसे किस नाम से जानते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, ताकि बाकी लोगों को भी इस जानकारी से लाभ हो सके। वैसे तो फिटकरी के बारे में हर कोई जानता है। प्राचीन काल से ही फिटकरी का प्रयोग शेविंग करने के बाद, घाव या फिर चोट लगने पर मसाज करने के लिए या फिर पानी को साफ करने के लिए भी किया जाता रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिटकरी का उपयोग सेहत को बेहतर बनाने के साथ ही खूबसूरती के लिए भी किया जाता है? तो आइए जानते हैं इसके कुछ प्रयोगों के बारे में। मैंने यहाँ फिटकरी ले ली है। अभी हम इस फिटकरी का एक टुकड़ा लेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। इस तरह से खलबत्ते में मैंने इसे बहुत ही बारीक पीस लिया है। अभी हम इसे छान लेंगे। जब हम इसका उपयोग फेस पर लगाने के लिए करते हैं तो इसे छानना बहुत ज़रूरी होता है। फिटकरी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं, यानी कि सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने वाले गुण। इसमें एंटी ट्राइकोमोनस गुण होते हैं जो प्रोटोजोअल इन्फेक्शन को खत्म करते हैं। इसी के साथ इसमें एस्ट्रिंजेंट गुण होते हैं जो संकुचन पैदा करने वाले होते हैं, यानी कि हमारी स्किन को टाइटनिंग देते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो कि मुक्त कणों के प्रभाव को नष्ट करते हैं। फिटकरी में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो कि सूजन को कम करने के काम आते हैं। देखिए, हमने फिटकरी को अच्छे से छान लिया है। यदि आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखते हैं तो पूरे एक से दो सालों के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। चलिए जानते हैं इसके पहले प्रयोग के बारे में। यदि आपके दांतों में तेज़ दर्द रहता है, दांतों में कैविटी लग गई है, आपके मसूड़ों में सूजन रहती है, मुंह से काफ़ी बदबू आती है, तो आपको क्या करना है, एक गिलास गुनगुना पानी ले लेना है। इसमें दो चुटकी आपको fitkari ka powder डालना है। इसे अच्छे से मिला देना है।
यदि हो सके तो इसमें एक चुटकी सेंधा नमक भी मिला दें। इस पानी से आपको दिन में तीन बार गार्गल करना है, यानी कि गरारे करना है। आप देखेंगे बहुत ही जल्द आपके मुंह से बदबू आने की समस्या दूर हो जाएगी, आपके मसूड़े काफ़ी मजबूत हो जाएंगे, आपके दांतों की कैविटी निकल जाएगी और दांतों से संबंधित सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएगी। आपके दांत काफ़ी सफ़ेद दिखने लगेंगे। इसी के साथ एक प्रयोग आप और कर सकते हैं। थोड़ा सा fitkari ka powder लेके आप अपने दांतों पर इसे मल सकते हैं, या फिर आपकी जो टूथपेस्ट है इसके ऊपर एक चुटकी fitkari ka powder डालें और इससे रोज़ाना ब्रश करें। इससे भी आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। चलिए जानते हैं इसके दूसरे प्रयोग के बारे में। यदि आपके चेहरे पर झुर्रियाँ हो रही है, त्वचा का ग्लो कहीं खो सा गया है, तो आप इस प्रयोग को ज़रूर आजमाइए। आपको क्या करना है, आधा छोटा चम्मच fitkari ka powder ले लेना है। इसमें आपको डालना है गुलाब जल और इसे अच्छे से मिला देना है। इस पेस्ट को आपको आपके चेहरे पर लगा कर रख लेना है। केवल पाँच मिनट के लिए ही आप इसे लगा कर रखें। पाँच मिनट के बाद आप इसे धो लें। इस तरह से आप सप्ताह में केवल दो से तीन दिन ही इसे लगाएं। आप चाहे तो जहां आपको पिंपल्स हो रहे हैं उस जगह पर आप इसे लगा सकते हैं। इस तरह से हमारी उंगलियों पर बहुत बार काले दाग पड़ जाते हैं तो आप इस जगह पर लगा सकते हैं। आपकी कोहनी पर दाग हो रहे हैं उस जगह पर आप लगा सकते हैं। इसे अच्छे से लगाकर इस तरह से मसाज करें और इसे अच्छे से सूखने दें। सूखने के बाद ये इस तरह से दिखेगा जैसे कि आपने हाथ पर नमक लगाया हो। इसे ठंडे या हल्के गुनगुने पानी से धो लें। कुछ ही दिन इस तरह से लगाने के बाद आप देखेंगे आपकी त्वचा में आपको फ़र्क खुद नज़र आएगा। आपकी त्वचा की झुर्रियाँ निकल जाएगी। ये जो सांवलापन है ये सांवलापन भी पूरी तरह से निकल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले उपाय की ओर। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा कील मुहासे आते हैं, कील मुहासे जाने के बाद भी उनके दाग नहीं जाते हैं, तो आपके लिए ये फेस पैक बहुत ही ज़्यादा असरदार होने वाला है। आपको क्या करना है, एक कटोरी में आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी ले लेनी है। इसमें अभी हम दो चुटकी fitkari ka powder डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिला देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी को आप अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए अभी हमारा फेस पैक बनकर तैयार है। इस फेस पैक को आपको आपकी त्वचा पर लगा लेना है। फेस पैक लगाने से पहले त्वचा को अच्छे से साफ़ कर ले। इस तरह से इस फेस पैक को आपको अच्छे से लगा देना है और इसे सूखने देना है। सूखने के बाद आप इस फेस पैक को ठंडे पानी से धो लें। सप्ताह में तीन से चार बार आप इस फेस पैक को लगा सकते हैं। बहुत ही असरदार इसके रिजल्ट मिलते हैं। आपकी त्वचा के पिंपल्स के दाग बहुत ही जल्दी निकल जाते हैं। साथ ही जो त्वचा पर चकत्ते वगैरह होते हैं, स्किन एलर्जी होती है, इससे भी आपको आराम मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले उपाय की ओर।
अगर आपकी त्वचा पर ग्लो नहीं रहा है, त्वचा काफ़ी लूज़ आपको लग रही है, कहीं आपको घाव हो गया है, यदि आपको शेविंग के बाद बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, रैशेश हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पसीना आता है जिससे बहुत ज़्यादा बदबू आपको आती है, तो ऐसे में आप इस प्रयोग को ज़रूर करें। आपको क्या करना है, ये फिटकरी ले लेना है, इसे पानी में इस तरह से गीला कर लेना है। अब इसे आप अपनी त्वचा पर अप्लाई करें। जिस जगह आपको समस्या हो रही है उस जगह पर आप इसे लगाएं। आप चाहे तो इसे अंडर आर्म्स पर लगा सकते हैं, आफ्टर शेविंग आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये एंटीबैक्टीरियल होने की वजह से बैक्टीरिया को मार देता है, या फिर हम यूँ कहेंगे पसीने में बदबू पैदा करने वाले कीटाणुओं को ये मार देती हैं। इसको यदि आप चेहरे पर लगाते हैं तो आपकी त्वचा काफ़ी ज़्यादा टाइट आपको नज़र आएगी। चलिए बढ़ते हैं अगले उपाय की ओर। यदि किसी के सर में बहुत ज़्यादा जुए हो रही है तो आपको क्या करना है, फिटकरी का ये पाउडर ले लेना है, इसे पानी में मिलाकर इसका एक लेप बना ले। इस लेप को अपने स्कैल्प पर अच्छे से मसाज करें और 15 से 20 मिनट के बाद इसे अच्छे से धो ले। इसे धोने के बाद आप देखेंगे बहुत ही जल्द जुओं की समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। सप्ताह में एक बार आप इस उपाय को कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले उपाय की ओर। यदि आप अपने चेहरे को काफ़ी खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो आप इस फेस पैक को ज़रूर लगाएं। एक कटोरी में दो चुटकी fitkari ka powder हमें ले लेना है। इसमें दो चुटकी हल्दी पाउडर डालेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे गुलाब जल और इसे अच्छे से मिला देंगे। यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा शहद मिला सकते हैं। देखिए अभी हमारा फेस पैक बनकर तैयार है। आप इस फेस पैक को अपने चेहरे पर लगाएं। चेहरे पर लगाने से पहले चेहरे को अच्छे से धो लें। आप चाहे तो इसे चेहरे पर अपने हाथ पैर जिस जगह पर आपको सांवलापन नज़र आ रहा है, जिस जगह पर आपको झुर्रियाँ नज़र आ रही हैं, उस जगह पर आप लगा सकते हैं। इसे चेहरे पर अच्छे से लगा दें और 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। 15 से 20 मिनट के बाद आप इसे ठंडे या हल्के गुनगुने पानी से वॉश करें। चलिए जानते हैं इसके अगले उपाय के बारे में। अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या हो रही है तो आप क्या करें, फिटकरी का दो चुटकी पाउडर ले लें, इसमें शहद मिलाएं और रोज़ रात को इसका सेवन करें। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। चलिए जानते हैं इसके अगले उपाय के बारे में। यदि आपकी एड़ियाँ फट रही है तो आप क्या करें, एक बाउल में गुनगुना पानी ले लें, इसमें एक चम्मच fitkari ka powder डालें और इसमें 15 से 20 मिनट तक पैरों को डुबो कर रखें। रोज़ाना इस तरह से करने से आपकी फटी एड़ियाँ पूरी तरह से ठीक हो जाएगी और काफ़ी मुलायम भी हो जाएगी। या फिर आप एक प्रयोग और कर सकते हैं, ये जो फिटकरी है इसे पानी में गीला करें और रात के समय अपनी एड़ियों पर अच्छे से मल दें और रात भर इसे ऐसे ही छोड़ दें। फ्रेंड्स, इस तरह से अभी हमने फिटकरी के फ़ायदों के बारे में जाना है। इसे यूज़ करते समय आपको कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। फिटकरी में एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी होने की वजह से फिटकरी लगाने के बाद स्किन में काफ़ी टाइटनेस महसूस होता है।
इसीलिए fitkari लगाने के बाद आपको अपनी त्वचा पर मॉइस्चराइज़र, ऑलिव ऑयल या फिर नारियल का तेल तुरंत लगा लेना चाहिए। वैसे तो fitkari के कोई नुकसान नहीं होते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ हर किसी को सूट कर जाए। इसे लगाने से पहले आप एक पैच टेस्ट ज़रूर करें। फिटकरी को पानी में गीला करके आप अपने हाथ पर लगा कर देखें। यदि आपको हाथ पर लाल दाने, खुजली या फिर चकत्ते नहीं आ रहे हैं, तभी आप इसे अपने चेहरे पर लगाएं। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस यूज़फुल जानकारी से लाभ हो सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।